Hello student, welcome to Anoop study zone. तो आज हम लोग जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो क्या होगा, वाच्य। ठीक है, तो वाच्य में हम केवल उतना ही पढ़ेंगे जहां से इसमें प्रश्न पूछा जाता है। ठीक है, यानी कि कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि बस प्रश्न यहीं से पूछा जाता है कि निम्न में से कौन सा कर्तृवाच्य है, कौन सा कर्मवाच्य है और कौन सा भाववाच्य है। तो हम लोग को यहाँ पे केवल कर्तृवाच्य और कर्मवाच्य और भाववाच्य को पहचानना सीखना है कि हम कैसे पहचानेंगे कि कौन सा कौन सा वाच्य है। ठीक है, तो वाच्य जो एक प्रकार का वाक्य का प्रकार है। तो वाच्य में हम लोगों को कौन कौन सा तीन प्रकार के वाच्य पढ़ने हैं, कर्तृवाच्य पढ़ना है, कर्मवाच्य पढ़ना है और क्या पढ़ना है, भाववाच्य पढ़ना है। तो पहला क्या है, कर्तृवाच्य, और दूसरा क्या है, कर्मवाच्य, तीसरा क्या है, भाववाच्य। अब यहाँ पे हम लोग को सिर्फ पहचानना सीखना है। ठीक है, तो कर्म कर्तृवाच्य का मतलब क्या है, यानी कि जहाँ पे कर्ता प्रधान होगा वो क्या होगा, कर्तृवाच्य होगा। कर्मवाच्य यानी जहाँ पे कर्म प्रधान होगा वो क्या होगा, कर्मवाच्य होगा। और भाववाच्य का मतलब जहाँ पे क्रिया प्रधान होगी वहां क्या हो जाएगा, भाववाच्य हो जाएगा। ठीक है, अब इसको पहचानेंगे कैसे, तो अगर कर्तृवाच्य में यानी कि कर्ता के साथ क्या आ जाए, ने आ जाए और शून्य कारक आ जाए, ने आ जाए या फिर क्या आ जाए, शून्य कारक आ जाए। शून्य कारक का मतलब क्या है, वहां पे शून्य कारक का मतलब वहां पे कुछ भी नहीं होगा, मतलब ने नहीं होगा, जहां पे ने नहीं होगा वहीं क्या हो जाएगा, शून्य कारक हो गया, हो जाएगा। अभी हम आगे देखें बताएंगे उसको। ठीक है, कर्मवाच्य में कैसे पहचानेंगे, कर्ता के साथ क्या आना चाहिए, कर्ता के साथ आना चाहिए, के द्वारा आना चाहिए। ठीक है, या फिर या फिर जो कर्ता होना चाहिए वो निर्जीव होना चाहिए। अगर कर्ता जहां पे निर्जीव होगा वहां क्या हो जाएगा, कर्मवाच्य हो जाएगा। ठीक, भाववाच्य में क्या देखेंगे, कर्ता के साथ क्या आएगा, से आएगा, या फिर और अधिकतर जो भाववाच्य होंगे उसमें नहीं, यानी कि वो अधिकतर नकारात्मक वाक्य ही होगा। भाववाच्य में अधिकतर व्यक्ति की क्या, व्यक्ति की असमर्थता प्रकट की जाएगी, जैसे कि अभी हम लोग देखे आगे देखेंगे उसको, ठीक है। सबसे पहले हम लोग जानेंगे कर्तृवाच्य, ठीक है। कर्तृवाच्य में अभी मैंने बोला कि इसमें कौन प्रधान होगा, कर्ता प्रधान होगा। तो जैसे अगर कर्तृवाच्य का हम लोग एग्जाम्पल देखें, अब देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल क्या है, मोहन ने आम खाया, ठीक है। और अभी जस्ट मैंने बोला कि जहां पे कर्ता के साथ ने आ जाएगा वहां पे क्या होगा, कर्तृवाच्य होगा। तो इस ने की वजह से यहाँ पे क्या हो गया, कर्तृवाच्य हो गया। और वैसे भी यहाँ पे देखिए कर्ता पर ही प्रभाव पड़ रहा है कि मोहन ने आम खाया है, कौन आम खा रहा है, मोहन आम खा रहा है, तो कर्ता पे प्रभाव पड़ रहा है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, कर्तृवाच्य हो जाएगा। यहाँ है राम स्कूल जा रहा है, अब यहाँ पे ने नहीं आया है, ने नहीं आया है यानी कि यहाँ पे क्या हो जाएगा, शून्य कारक है। किस कारक का प्रयोग किया गया है, शून्य कारक का प्रयोग किया गया है। अब राम स्कूल जा रहा है, यहाँ पे अगर देखा जाए तो कौन स्कूल जा रहा है, राम स्कूल जा रहा है। यहाँ पे हमने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि जो कर्ता कारक की पहचानने का तरीका क्या है कि हम जो क्रिया के साथ कौन जोड़ के अगर प्रश्न करेंगे और हमें उत्तर मिल जाएगा तो वही क्या हो, जो उत्तर मिलेगा वही क्या होगा, कर्ता कारक होगा। तो यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कौन स्कूल जा रहा है, राम स्कूल जा रहा है, हमें उत्तर मिल रहा है, यानी राम यहाँ पे क्या है, कर्ता कारक है और इसी कर्ता पर प्रभाव पड़ रहा है, यानी कि ये क्या हो जाएगा, ये एक ऐसा वाक्य है, कर्तृवाच्य है, ठीक है। <clears throat> अब यहाँ पे मैं क्रिकेट खेल रहा हूँ, तो यहाँ पे भी क्या है, यहाँ पे भी शून्य कारक है। और कौन क्रिकेट खेल रहा है, मैं क्रिकेट खेल रहा हूँ, यानी कि यहाँ क्या हो जाएगा, कर्तृवाच्य हो जाएगा, ठीक है। अगला क्या है, कर्मवाच्य। कर्मवाच्य में हम लोगों ने क्या देखा, यानी कि जहां पे कर्म पर प्रभाव पड़ेगा वहां पर क्या हो जाएगा, कर्मवाच्य होगा। अब कर्मवाच्य यानी कि कर्म पे प्रभाव पड़ रहा है, यानी कि इस वाक्य में कर्म तो आएगा ही, तभी तो कर्म पर प्रभाव पड़ेगा। तो एक तो पहचान हो गया कि इसमें कर्म तो आना ही आना है। कर्ता कर्तृवाच्य में भी कर्म आता है, लेकिन यहाँ पे अब देखिए हम डिफरेंस कैसे देखेंगे, है ना। जैसे अगर हम एग्जाम्पल ले लें, यहाँ पे पतंग उड़ रही है, मकान बन रहा है, और किसान द्वारा खेत जोता जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या एग्जाम्पल हम लोग देख रहे हैं कि सबसे पहले इसको देखते हैं, है ना, किसान के द्वारा खेत जोता जा रहा है। और अभी मैंने आप लोगों को क्या बताया कि कर्ता के साथ अगर के द्वारा आएगा या फिर कर्ता निर्जीव होगा तो वहां पे क्या होगा, कर्मवाच्य होगा। तो यहाँ पे के द्वारा दिख रहा है, इसलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, कर्मवाच्य हो जाएगा। और इन दोनों वाक्यों में हम क्या देख रहे हैं, ये जो पतंग है और ये जो मकान है, ये दोनों क्या है, निर्जीव है। क्या है, निर्जीव। और मैंने बोला अगर निर्जीव है, अगर <clears throat> कर्ता जो होगा निर्जीव है तो वहां पे क्या हो जाएगा, कर्मवाच्य हो जाएगा। ठीक है, अगला क्या है, अगला है भाववाच्य। अभी भाववाच्य में क्या होगा, कर्ता के साथ क्या आना चाहिए, से आना चाहिए। ठीक है, और इसमें ज्यादातर वाक्य देखेंगे उसमें क्या आएगा, नहीं आएगा। और भा-, चूंकि भाववाच्य है तो इसमें क्या होगा, ज्यादातर जो वाक्य होंगे उसमें असमर्थता प्रकट की जाएगी। जैसे कि मुझसे चला नहीं जाया जाता, मुझसे खाया नहीं जाता, मुझसे बोला नहीं जाता, तो ये सब वाक्य यहाँ क्या हो जाएगा, भाववाच्य हो जाएगा। जैसे तो यहाँ क्या है, मुझसे बोला नहीं जाता। ठीक है, अब मैंने बोला कि नहीं अगर आएगा तो वो क्या होगा, भाववाच्य होगा। और इस वाक्य में असमर्थता भी प्रकट की जा रही है और यहाँ पे से भी आ रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, भाववाच्य हो जाएगा। मुझसे सुबह उठा नहीं जाता, इसमें भी असमर्थता व्यक्त किया गया है, तो ये भी क्या हो जाएगा, भाववाच्य हो जाएगा। ठीक है, <clears throat> तो यहाँ पे हम लोगों ने क्या देखा, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य को देखा। यानी कि कर्तृवाच्य क्या होगा, कर्ता के साथ अगर ने आएगा और साथ में शून्य कारक, अ, मतलब शून्य, जहां ने नहीं होगा वहां क्या होगा, शून्य कारक, तो वहां पे क्या हो जाएगा, कर्तृवाच्य हो जाएगा। कर्मवाच्य के साथ के द्वारा आएगा और या फिर कर्ता निर्जीव होगा तो वहां पे क्या हो जाएगा? कर्मवाच्य हो जाएगा। भाववाच्य क्या होगा? कर्ता के साथ से आना चाहिए या से, से आ भी सकता है, नहीं भी आएगा तो वाक्य ज्यादातर क्या होगा? नकारात्मक होगा, ठीक है। और वैसे भी मैंने अभी बोला कि जो भाववाच्य होगा वो उसमें कौन प्रधान होता है? क्रिया प्रधान होता है। तो उससे क्या नहीं किया जा रहा है? बोला नहीं जा रहा है। <clears throat> उससे क्या नहीं किया जा रहा है? बोला नहीं जा रहा है, यानी कि इस क्रिया की प्रधानता यहाँ पे दिखाई जा रही है। तो ये यहाँ पे क्या हो जाएगा? भाववाच्य हो जाएगा। मुझसे उठा नहीं जाता तो यहाँ पे उठने की, यानी कि यहाँ पे भी क्रिया की प्रधानता दिखाई गई है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? भाववाच्य हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा जो वाच्य है यहीं पे समाप्त होता है। अगर हम इसको बहुत ज़्यादा डीपली में पढ़ेंगे तो उलझते ही जाएंगे।